दोस्तों कि आप जानते हैं कि आखिर क्यों मरे हुए उट को हाथ नहीं लगाना चीए अगर गलती से भी आपको कहीं मरा हुआ उट दिखाई दे तो उसे छूने की कोसिस मत करना वरना आपके साथ कुछ ऐसा हो सकता है जिसकी आपने कलपना भी ना की हो क्योंकि जैसे ही आप मरे हुए उट को छूने की कोसिस करेंगे उट ब्लास्ट हो सकता है और इस ब्लास्ट में आपकी जान जाने की पूरी पूरी संभावना है ये सारी बाते शायद आपको बड़ी अजीब लगती हों बस आप इस वीडियो में बने रहें और आपको ऐसी सच्चाई पता चलेगी जो आपके होस उडा के रख देगी दोस्तों उट एक ऐसा जानवर है जिसे रेगिस्तान की तपती धूप से भी कोई फर्क नहीं पड़ता इसलिए उट को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं रेगिस्तान की जुलसा देने वाली गर्मी में जहां बड़े बड़े जानवरों की प्यास के मारे हालत खराब हो जाती है वहीं उट को इसका रत्ती बराबर भी फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उट विना खाए पिये कई दिनों तक रह सकता है दोस्तों कि आपके मन में कभी ख्याल आया है कि आखिर रेगिस्तानी इलाकों में उट की इतनी ज़्यादा एहमियत क्यों है क्योंकि उट से ज़्यादा तेजी से तो घोड़ा भी दौर सकता है चलिए हम आपको बताते हैं इसकी वज़ा आपको बता दू कि घोड़ा बाके ही उट से ज़्यादा तेज होते हैं यहां तक कि किसी को अपने पीट पे बैठा के भागने के मामले में घोड़ा सबसे तेज भाग सकता है और सबसे फुर्तिले भी होते हैं लेकिन जब रेट पे दौड़ने की बारी आती है तो घोड़े हार जाते हैं घोड़े प्लेन एरिया में तो अच्छा परफॉमेंस देते हैं लेकिन जहां रेगिस्तानों की बात आती है घोड़ा दौड़ना तो दूर की बात है अच्छे से चल भी नहीं पाते हैं प्रन्तु उट बने ही इसी लिए हैं ताकि वो रेट पे आसानी से चल सके असल में उट के पैर चोड़े और कुसन के तरह होते हैं जिससे उन्हें रेट में चलने पे मदद मिलती हैं इसके अलावा उट काफी लंबे समय तक भूक और प्यास को बरदास कर सकते हैं और ये ची हैं जो घोड़े के अंदर नहीं होती यही कारण है कि घोड़ा तेज होने के बावजूद भी रेगिस्तान में फेल हो जाता है चलिए दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि आखिर मरे हुए उट को क्यों नहीं चूना चाहिए दोस्तों दरसल बात यह है कि उट की जो खथरनाग गैस होती है इसके अलावा ऊट के पेट में मौजूद पानी भी डैजिस्ट नहीं हो पाता यही कारण है कि उट के पेट के अंदर मौजूद माइक्रो और्गनिजम एक्टिव हो जाते हैं और यह वो जीव होते हैं जो बेहत खथरनाग होते हैं साथ ही यह गैस रिलीस करते हैं इसके अलावा रेगिस्तान में मौजूद रेत और कड़ी धूप उट के बॉड़ी को और भी जादा खतरनाग बना देती है और अगर ऐसी प्रस्तिती में कोई इनसान उट के बॉड़ी को छू लेता है तो इसके पूरे पूरे चांसेज हैं कि उट के ब बॉड़ी के लिए बेहत खतरनाग होगा आपको बता दे कि जितनी देर तक उट की डेट बॉड़ी पड़ी रहती है बॉड़ी और भी जादा खतरनाग होती जाती है और एक पॉइंट पे जाके उट की बॉड़ी गुबारे के जैसे फूल जाती है तब तो मात्र छूने स ही बॉड़ी ब्लास्ट हो सकती है वैसे दोस्तों कि आपको पता है कि उट इतने सारे पानी को कहां इस्टोर करता है हमारे कहने का मतलब है कि उट अपने बॉड़ी के किस हिस्से में इतने सारे पानी को इस्टोर करता है चलिए हम आपको इसका जवाब भी बताते हैं दरसल आपने उट के पीट पे कूबर देखा होगा और ये कूबर कोई आम सा कूबर नहीं होता बलकि जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि इसके अंदर फैट होता है उट अपने फैट को कूबर में जमा करके रखता है और जब इसे जरूरत होती है तो ये फैट पानी और गर्मी में बदल जाता है जिसके वज़े से ऊट के बोड़ी की सभी एक्टिविटीज अच्छी तरीके से होती रहती है और इसे भूक और प्यास का एसास नहीं होता आपके जानकारी के लिए बता दे कि ऊट के कूबर में मौजूद एक ग्राम फैट से देड़ ग्राम पानी बन सकता है जिसका सीधा सा मतलब है कि ऊट को केवल अपने कूबर से ही 5000 ग्राम पानी मिल सकता है और आपको ये भी बता दू कि ओट के कुबर का पानी इस्तमाल होते वक्त ओट के सेहत पे कोई फरक नहीं पड़ता वैसे दोस्तों के आपको मालूम है कि ओट के होट क्यों इतने मोटे होते हैं दरसल रेगिस्तान में कई सारे काटेदार पेड़ पнधे होते हैं और उट इन पेड़ पौधों को आसानी से खा सके इसलिए इनका होड मोटा होता है दोस्तों उट के बारे में एक गलत धरना ये भी है कि उट के गोबर में पानी होता है जिसे प्यास लगने की इस्तिती में पिया जा सकता है लेकिन दोस्तों आपको बता दू कि ऐसा करना आपके लिए बेहत खतरनाक हो सकता है क्योंकि उट के मल में पीने लाइक पानी नहीं होता क्योंकि जो भी मल उट अपने पेट से निकालता है उसमें मल की मातरा बहुत ज़ादा होती है साथ ही इसमें कई सारे बेक्टेरियाज और जन्म सोते हैं अगर आप इसे भूल के भी पीते हैं तो हो सकता है कि आप किसी खतरनाक बीमारी का शिकार हो जाए चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतने ही वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया